Hello everyone, welcome to my channel biology life. मैं हूं Sakshi Srivastava. Lecture series botany step by step में हमारा सेकंड टॉपिक है Root. आज हम जानेंगे Root के बारे में। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल बायोलॉजी लाइफ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड साथ ही बेल आइकॉन्स पर क्लिक करें। Root पार्ट वन में हम आज पढ़ेंगे उसकी definitions, type, parts, character and functions के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। Root क्या है? Root के डेफिनेशंस, प्लांट का वह पार्ट जो सीड जर्मिनेशन के टाइम रेडिकल से बनता है Root कहलाता है। Root वाटर और ग्रेविटी की तरफ बढ़ती हैं और लाइट के अगेंस्ट होती हैं। बट बहुत सारे प्लांट ऐसे भी होते हैं जिनमें Root नहीं होती हैं। एग्जाम्पल है एल्गी है, बायोफाइटा है, ये ऐसे प्लांट हैं जिनमें Root नहीं होती। तो यहाँ पर Root कब बनती है? सीड जर्मिनेशन के टाइम बनती है। तो सीड जर्मिनेशन कब होता है? जब एक बीज प्लांट में बदलने लगता है, उसे हम बोलते हैं सीड जर्मिनेशन। सीड जर्मिनेशन कब होता है? जब सीड को आवश्यक पदार्थ और वातावरण मिलने लगता है। सीड जर्मिनेशन के लिए सही टेम्परेचर, पानी, हवा, इन सब की आवश्यकता होती है। बट कुछ बीज ऐसे भी होते हैं जो बिना लाइट के जर्मिनेट नहीं होते हैं। एंड सेकंड है रेडिकल। रेडिकल कहाँ होता है? बीज के अंदर होता है और रेडिकल ग्रोथ करके टैप Root बनाता है। देखिए ये रेडिकल का डायग्राम है, ये सीड है, इसके अंदर जर्मिनेशन होता है और जर्मिनेशन होकर रेडिकल बनाते हैं। ये रेडिकल ग्रोथ करके टैप Root बनाते हैं जिससे एक प्लांट जनरेट हो जाता है। नेक्स्ट है characteristics of root. इसमें फर्स्ट है अगेंस्ट ऑफ लाइट, लाइट के अगेंस्ट होते हैं। Root क्या प्रेजेंट होते हैं, नोड और इंटरनोड प्रेजेंट होते हैं, यूनिसेलुलर Root हेयर प्रेजेंट होते हैं जो पानी मिनरल्स को एब्जॉर्ब करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं function of Root. दो तरीके से होते हैं, normal function and special function. First है फिक्सेशन। फिक्सेशन मतलब प्लांट को स्थिर रखती है। सेकंड है एब्जॉर्प्शंस, वाटर मिनरल्स को एब्जॉर्ब करती है। एंड थर्ड है कंडक्शंस, मतलब जो ऑब्जर्व मटेरियल है, वाटर मिनरल्स हैं, इनको शूट तक पहुंचाना। ये इसके नॉर्मल फंक्शन होते हैं। इसके कुछ स्पेशल फंक्शन भी होते हैं। उसमें फर्स्ट है फोटोसिंथेसिस, मतलब Root हरी होकर फोटोसिंथेसिस करती है। सेकंड है सपोर्ट करती है, और जिन प्लांट के स्टेम कमजोर होते हैं उन्हें सपोर्ट करती है। थर्ड है help in growing region, growing region में हेल्प करती है। फोर्थ है फूड स्टोरेज करती है एंड कुछ प्लांट में यह रेस्पिरेशन भी करती है। अब नेक्स्ट बात करते हैं Types of Root की। तो यह दो तरीके के होते हैं, फर्स्ट है टैप Root एंड सेकंड है एडवेंटिटियस Root. फर्स्ट है टैप Root, इसमें रेडिकल डेवलप होकर प्राइमरी Root बनाता है और ये प्राइमरी Root ज़मीन में गहराई तक जाती हैं। ये इसका मेन पार्ट है। यहाँ से ये प्राइमरी Root बनाता है और ये प्राइमरी Root देखिए ये ज़मीन में गहराई तक जाती हैं और इनसे कई ब्रांच निकलती हैं जिन्हें हम बोलते हैं सेकेंडरी Root. ये जो ब्रांच निकली है इनसे, इन्हें हम बोलते हैं सेकेंडरी Root और इन सेकेंडरी Root से जो ब्रांच निकलती हैं उन्हें हम बोलते हैं टर्शरी Root. इस तरह जो प्राइमरी Root है और उनकी ब्रांच है उनको हम बोलते हैं टैप Root सिस्टम। ये डाइकोट प्लांट में प्रेजेंट होती हैं। इसके एग्जाम्पल हैं कैरेट, रेडिश, मस्टर्ड। ये डाइकोट प्लांट के एग्जाम्पल हैं। चलिए अब नेक्स्ट हम बात करते हैं एडवेंटिटियस Root. इसको फाइबर्स Root भी बोलते हैं। तो ये Root क्या है? कुछ प्लांट में जर्मिनेशन के कुछ टाइम बाद ही जो रेडिकल की ग्रोथ है वो रुक जाती है और स्टेम के नीचे की सतह से रेशों के रूप में Root डेवलप हो जाती है। ये Root जमीन में गहराई तक नहीं जाती है और सतह पर फैल जाती हैं। ये इसकी जमीन है। ये Root गहराई में न जाके इधर ही ऊपर की सतह पर फैल गई हैं और ये इसमें से एडवेंटिटियस Root निकली हैं। ये Root मोनोकोट प्लांट में प्रेजेंट होती हैं। इसके एग्जाम्पल हैं राइस, वीट, कॉर्न। ये मोनोकोट प्लांट के एग्जाम्पल हैं। बट कुछ डाइकोट प्लांट में भी एडवेंटिटियस Root प्रेजेंट होती है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं Part_of Root की। Parts of Root क्या है? Root cap, region of meristematic activity, region of elongation, root hair zone and permanent region. ये इसका डायग्राम है। देखिए ये नीचे का जो पार्ट है ये है Root कैप। Root कैप क्या है? Root की रीजन ऑफ मेरिस्मेटिक एक्टिविटी बहुत नाजुक होती है और उसे बचाने के लिए Root कैप पाया जाता है। ये Root की रीजन ऑफ मेरिस्मेटिक एक्टिविटी है और इसको प्रोटेक्ट करने के लिए Root कैप पाया जाता है। Root कैप रीजनरेट नहीं होते हैं और जो प्लांट पानी में रहते हैं उनमें Root कैप नहीं पाया जाता है। सेकंड है रीजन ऑफ मेरिस्मेटिक एक्टिविटी। ये वाला पार्ट जो है वो रीजन ऑफ मेरिस्मेटिक एक्टिविटी है। इस रीजन की सेल डेवलप होती हैं और इन्हीं के द्वारा जो Root है वो ग्रोथ करती है, वृद्धि करती है। थर्ड है रीजन ऑफ इलोंगेशंस। ये वाला जो पूरा पार्ट होता है ये होता है रीजन ऑफ इलोंगेशन। इसकी सेल्स लंबाई में बढ़ती हैं, ये लंबाई में ग्रोथ कर रही हैं और Root की लंबाई बढ़ने में रीजन ऑफ इलोंगेशन मदद करता है, मतलब इसी की सहायता से Root की जो लंबाई है वो बढ़ती है। फोर्थ है Root हेयर जोन प्रेजेंट होता है। ये लेयर बहुत सारे Root फाइबर से ढकी रहती है। Root हेयर पानी एब्जॉर्ब करते हैं और हर 10 से 15 दिन में नए Root हेयर बनते हैं। पुराने नष्ट हो जाते हैं और नए Root हेयर बनते हैं। देखिए Root हेयर जोन भी चार तरीके के होते हैं। यूनिसेलुलर होते हैं, मतलब एक ही सेल के बने होते हैं। ये यूनिसेलुलर होते हैं, एक ही सेल के बने होते हैं।
सेकंड है एक्सोजेंस होते हैं, मतलब बाहर की तरफ आए हुए, ये ऐसे बाहर की तरफ निकले हुए होते हैं, बाहर की तरफ निकले हुए होते हैं। नेक्स्ट है एफिमरल होते हैं, मतलब शॉर्ट लिव्ड होते हैं। और Root का एफिमरल होने का एक बेनिफिट है कि ये बार बार रीजनरेट होते हैं। मतलब ये Root है, यहाँ से Root हेयर निकले हैं, फिर कुछ टाइम के बाद ये वाले नष्ट हो जाते हैं, Root आगे बढ़ जाती है और फिर उसके नीचे से निकल आते हैं, और उसके बाद फिर कुछ टाइम के बाद फिर Root आगे बढ़ जाती है, ये वाले नष्ट हो जाते हैं और फिर नीचे से फिर निकल आते हैं। तो एफिमरल होते हैं। एक्सपेंशन ऑफ एपिडर्मिस होते हैं, मतलब ये शरीर का सबसे बाहरी हिस्सा होता है। उसके बाद लास्ट है परमानेंट रीजन। इस रीजन से Root की ब्रांच निकलती हैं जो प्लांट को जमीन में स्थिर रखते हैं, और जड़ों का जो अधिकांश भाग है वो इसी क्षेत्र का बना हुआ होता है, परमानेंट रीजन का। ये वाला जो पूरा पार्ट होता है ये है हमारा permanent region. So thank you guys, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें।